नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूट चैनल जी असम क्लासस में मैं सियराम बर्मा आप लोंगे सामने फिर ये बार उपस्तित हूं गड़िद विसे के साथ जिसमें मैं आज आपको एक ऐसे टॉपिक लेके आया हूं जो आपके एक्जाम के लिए बहु एक क्विश्चन ये आपसे जरूर पूछा जाता है कि अंडर रूड टू अंडर रूड थ्री अंडर रूड फाइप को सिद्ध कीजे कि वो एक आपर्मिय संख्या है तो उसी में से हम एक लेते हैं क्विश्चन यहां पे लिखा हुआ है सिद्ध कीजे कि अंडर रूड पांच एक आपर्मिय संख्या है अब इसको हम सिद्ध कैसे करते हैं यह हम इस पे चर्जा करते हैं देखे इसको सिद्ध करने के लिए यह करना है कि जो चीजे दी गए हैं उससे हम पोजिट माने उल्टा माने जैसे इसमें दिया गया है पर्मिय आपर्मिय संख्या तो हम इस यह सारी चीज़ अब जानते हैं ठीक तो हम चलते हैं देखें यहां पर मान लेते हैं कि माना माना अंडरूड पांच एक परिमिय संख्या है परिमिय संख्या है अगर यह परिमिय संख्या तो इसको पी बटे क्यों के रूम में लिख सकते हैं इसलिए अंडरूड फाइप इक्वल पी अपां क्यों जहां पर जहां पी और क्यों सा अभाज है सा अभाज है तथा क्यों नाट इकूल टू जीरो कितनी चीजें आप रोक समझ पाए अब इसमें क्या करना है हम यहां से अंडरूड हटाने लिए क्या करेंगे दोनों पच्छों का वर्ग कर देंगे तो लिखेंगे दोनों पच्छों का का वर्ग करने पर जब और एक करेंगे तो यहां से रूट गायब हो जाएगा और इस पर स्कॉयर लग जाएगा इस पर स्कॉयर लग अर्थात यह ऐसे हो जाएगा हम इसको ऐसे स्कॉयर कर दी और पी अपां कि कहीं स्कॉयर टिक यहां से रूट गायब हो जाएगा तो पांच बढ़ाबर हो ज से हुगा करेंगे तो यहां पर हो जायगा पांच क्यू जगार दो बराबर पी जी फिर बराबर लिख सकते और अब देखिए की की इसकर से यह निकलता है है लिखेग बीजिश कौर को क्या यह कर रहा है पांच वीजिद कर रहा है अगर पीे square को 5 बिभाजित करेगा तो P को भी 5 बिभाजित करेगा ठीक तो यहां पर हम लिक देए हैं P square 5 से बिभाज है अगर यह P square 5 से बिभाज है तो क्या होगा पी भी पाँच से विभाज होगा यहाँ पे एक्वेशन फ़श्ट कर दिया आई बास समझ में अब इतना कर दिया गया अब देखिए यहाँ पे मान लेते हैं मान लेते हैं माना प कि बराबर अच के अब प्र तो फी स्कॉएर बराबर क्या होगा बहुत पच्ची सबस्क एहां 25 स्कॉर फिक अब यह क्या करेंगे P स्कॉर की जगेए इसमें 25 M इसकॉर रख देंगे रख दीजिए तो क्या प्राफ्त होगा किउ स्कॉर बराबर 25 M स्कॉर बटी 5 पांच पॉर चाहां 25 तो की स्कॉर बराबर हो जाएगा 5 M square तो यहाँ से हम M square लिखें तो क्या हो जाएगा Q square बटे 5 यह चीजे समझ में आई यहाँ लोगों को अब देखें यहाँ पर Q square को भी 5 क्या कर रहा है विभाजित कर रहा है अगर Q square को 5 विभाजित कर रहा है तो Q को भी विभाजित करेगा 5 जैसे यहाँ पर P square को भी विभाजित कर रहा है सेम होई चीज यहाँ पर भी लिख दे रहे हैं देखें Q square 5 से विभाज है अगर यह 5 से विभाज है तो Q भी 5 से विभाज होगा यह अपका question second हो जाएगा अब देखें P को भी 5 विभाजित कर रहा है और Q को भी 5 विभाजित कर रहा तो यहाँ से क्या लिखेंगे समी करण अब देखें समी करण फर्ष्ट और समी करण second से यह हमें पता चलता है कि 5 जो है P को भी विभाजित करता है और Q को भी विभाजित करता है अगर दोनों को भी विभाजित कर रहा है तो इससे हम कह सकते हैं कि P दोनों का एक उभे निष्ट बुड़न खंड है उभे निष्ट मतलब दोनों में वो चीज़े पाई जाती है उसी को हम उभे निष्ट कहते हैं तो यहीं से लिख दीजे कि समी करण फर्ष्ट और समी करण second से 5 P और Q Q को विभाजित करता है जित करता है अता पी और Q का एक उभे निष्ट निष्ट गुरन खंड पांच तो P और Q का एक उभे निष्ट गुरन खंड पांच अब देखें और हमने क्या माला था कि P और अंडर रूट पांच जो है वो P बटे क्योंके रूब में लिख सकते हैं अर्थात P और क्योंकि आए एक पर्मिय संख्या पर्मिय संख्या में यह होता कि एक ही गुरन खंड होना चे यह वान इसके अत्रेक्दे कोई गुरन खंड नहीं होना चे अग्ता इससे इस तत का बिरोधा भास बिरोधा भास प्राप्त होता है होता है कि पियो क्यों पी और क्यू में वन के अत्रेक्दे कोई कि गुरन खंड नहीं है अब कोई गुरन खंड नहीं है इसका क्या हो रहा बिरोधा भास हो रहा है यह ए विरोधा भास का हो रहा है जो हमने ये कब प्राप्त हो रहा जो हुमारी कलपवाएं क्या होगे गलत होगी हमने गलत मान लिया यह हमें इस लिए प्राप्त हो रहा है, लिए प्राप्त हुआ जग हमने गलत परिकल्पना की अता अंडरूड पाँच एक आपर मिय संख्या है यह संख्या है बस इतना ही इसमें करना होता है आई बात स्वाहिमें, देखिए हमने क्या किया कि मान लिया कि अंडरूड पाँच एक परिमिय संख्या अगर परिमिय संख्या है तो प बटे क्यू के रूम में लिख सकते है जहां प और क्यू एक सा आभाज है और क्यू नाट इक वल्टू जीरो है दोनों पच्छों को वरिग किरने पर यहां से रूट हट जाएगा पी का स्कॉर बटे क्यू का स्कॉर हो जाएगा इसको क्रास मल्टिप्लाई किया गया तो पांच क्यू स्कॉर बराबर पी स्कॉर क्यू स्कॉर बराबर पी स्कॉर बटे पांच P square को 5 विभाजित करता है तो P को भी 5 विभाजित करेगा फिर हमने क्या किया मान लिया कि P बराबर 5 M P square बराबर 25 M square हो जाएगा क्योंकि इधर दोनों का क्या किर दिया गया वरगी कर दिया गया यह बैल उठा कि इसमें रख दिया गया यहाँ पे जब रखेंगे तो यह 25 M square रखेंगे P कीजिए जब 5 से डिवाइड करेंगे तो यह 5 हो जाएगा M square बराबर Q square बटे 5 हो गया अब यहाँ पे Q square भी 5 से विभाज है तो Q भी 5 से विभाज होगा यह equation second हो गया यह equation आपका फ़श्ट था अब इन दोनों की question से यह पता चलता है कि 5 P और Q को भी भाजित करता है अर्था तो दोनों को भी भाजित करता है अब दोनों को भी भाजित कर रहा है यसलिए P और Q का एक भेनिश्ट गुरनखंड पाँचे को इस से इसतत का विरोधा भाज प्राफ्थ होता है कि P और Q में एक के वन के अतरिक्त कोई उप है गुणनखंड नहीं है अब कोई और गुणनखंड नहीं है इसका विरोधा भाज हो गया यहाँ पे जो यह कब हुआ यह हमें इसलिए प्राफ्थ हुआ जब हमने गलत परिकलब ना की और जब गलत परिकलब ना कर ली तो इसलिए हम कह सकते हैं कि अंडरूर्ट पाँच एक आप अर्मिय संख्या है आई बात सोज में तो इसी के साथ आज बस इतना है अब अगले वीडियो में और सारी चीजे बताई जाएंगी आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, सियर करें और चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं कियें तो सस्क्राइब कर लें जिस से आपको क्लासिस के रिलेटट वीडियो को प्राप्त होते रही notification मिलता रहे और comment box में ये जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कहसी लगे जय हिंद